नमस्कार आपका स्वागत है शनी देव जो नियाई के देवता है वे समस्त स्रिष्टी के चराचरों को उनके कर्मों के अनुसार फल प्रदान करते है शनी सूर्य देव तथा माता च्छाय के पुत्र है नव ग्रहों में शनी ही एक ऐसा ग्रह है जिसे सबसे क्रूर और उग्रम माना गया है हिंदु धर्म में शनीवार शनी देव को समर्पित होता है इसी करण प्राचिन काल से ही रुशिमुनी शनीवार की दिन शनीदेव की पूजा आराधना करते आ रहे है शनी की साडे साती अथ्वा शनी की ढहिया का नाम सुनते ही भले भले जातो को पर भी प्रतिकुल मनवग्यनिक प्रभाव परता है लेकिन जिस प्रकार शनी देव दुष्टों को दंड़ देते है उसी प्रकार शनी इमांदार लोगों के लिए यश, धन, पद और समान देने वाले है शनी संतुलन एवम न्याय के देवता है शनी धर्म, अर्थ, कर्म और न्याय का प्रतिक है शनी की ही क्रपा से वेक्ति को धन संपत्ती, वैभो और मुक्ष की प्राप्ती होती है शनी पापिया और दुराचरी प्रानियों के लिए अत्यंत दुख दायक है शनी की दशा आने पर वेक्ति के जीवन में कई उतार चड़ाव आते है और उसका जीवन पूरी तरह से डगमगा जाता है परन्त कुछ मनुष्य के लिए शनी अत्यंत स्रेष्ट फलदाई है सूर्य पुत्र शनी म्रत्य लोग के एक मात्रह से स्वामी है जो वेक्ति के अच्छे और बुरे कर्मों के आधार पर उसे धंडावश्य देते है और उसे सुधरनी के लिए प्रेरीद करते है शास्त्रों के अनुसार अगर वेक्ति के जीवन में ऐसी घटनाए घट रही हो तो उस वेक्ति को यह समझ जाना चाहिए कि उससे शनी देव नाराज है और उसे तुरंट शनी देव को प्रसन करने के लिए उपाय करने चाहिए और शनी के इस माया चक्र से मुक्ति पालेनी चाहिए आया आपको बताते है जब सनी देव किसी व्यक्ति पर नाराज होते है तो उस व्यक्ति के साथ क्या होता है लेकिन इससे पहले अगर आपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इससे सब्सक्राइब जरू करे सत वीडियो को एक लाइक जरू करें, क्यूंकि बाद में आप भूल जाते हैं पहला लक्षन, मार्ग से भटकना, जैसे कहा गया है यसमे देवाहा प्रैच्छंती, पुरुशाय पराभवम, बुद्धिम तस्यपकर्शंती, सोवा चिनानी पश्षती जिस व्यक्ति के जीवन में पराजे लिखी हो, इश्वर उसकी बुद्धि को पहले ही हर लेते है इससे उस व्यक्ति को अच्छी बाते दिखाई नहीं देती, वो केवल बुरा ही बुरा देख पाता है अर्थात, उसके पिछले पाक कर्मों के आधार पर, शनी देव मोनिशे की बुद्धि ऐसे हर लेते हैं, कि उसे आगे बढ़ने का कोई मार्ग दिखाई नहीं देता वो बीच में ही फज्जाता है, उसे उन्नती करने का कोई मार्ग नहीं दिखाई देता चार और उसे केवल, अपयश और हार ही नजर आती है, और वो प्रेतन भी नहीं कर पाता दूसरी बात, कर्ज का बढ़ना सनी जिन वेक्तियों पर नारज होते हैं, ऐसे वेक्ति कर्ज के बोज के तले दबे रहते हैं अवेशक्ता ना होने पर भी बेकार की चीजे खरिदने के लिए और बेकार के कामों के लिए पैसे लेते हैं और बरबाद हो जाते हैं, कर्ज का भार बढ़ जाता है, और उसे चुका नहीं पाते जीवन में कभी किसी की मदद ना करने के कारण ही, वेक्ति को ऐसी सजा मिलती है हमेशा स्वार्त करने पर वेक्ति के जीवन में ये दशा आती है तीसरी बात वैसनों से घिर जाना अगर वैक्ति वैसनों से घिरा है अर्थात नशिली चीजों का सिवन करने लगता है अचानक किसी बुरी आदुत को अपना लेता है ये उसके पाप कर्मों का ही फल होता है वैक्ति किसी का दिल दुखाता है अथ्वा माता पिता को आपशब कहता है कोई भी धर्मकारिय नहीं करता तो उसे शनी देव ऐसा दंड़ देते है कि वह बुरी आदुतों के जाल में फज जाता है और उसे बाहर नहीं निकल पाता चवती बात वयशावरती जो पुरुश पराईस्तियों से सम्मण बनाता है अथ्वा वयशाव के पास जाता है ऐसा विक्ति पापी है शनी देव ऐसे मौनशी की उन्नति कभी होने नहीं देते ऐसा विक्ति शनी के नियाय से बच नहीं पाता और जीवन दुख बीमारी और ग बहेंकर अपराध है, न्याई के देवताय से मनिश को अत्यंत दुखदाई कष्ट देते हैं, जो मनिश मासाहर करता है, अथो अपशुव को अकारण ही मारता है, वो उन्नती नहीं कर पाता, ऐसे पापी वेक्ति को सेनिदेव बहेंकर दंड देते हैं, इन्हें तुरंत ही शनिदेव ऐसे वेक्ति को कभी ख्शमा नहीं करते, जो दूसरों का फाइदा उठाकर उनका धन लूट लेता है, सात्य बात, दूसरों का बुरा करना, जो महलाय दूसरों के साथ बुरा करती है, अथो दूसरों के आन्न में विश मिलाकर उन्हें खिलाती है, वो अस्तरी पापी होती है, जो भी मनुशें दूसरों के साथ बुरा करता है, अथो दूसरों का बुरा हो जाए, ऐसी मनहीं मन कामना करता है, वो शनिके दंड का ही पात्रों होता है, ऐसे मनुशें का कोई अपना नहीं होता, इन्हें मृत्ति के पश्चादवी मोक्षन नहीं मिलता, तो दोस्ती ये थी वो बाते जिन से समझ में आता है क्यों स्वेक्ति से शनी देव नाराज है शनी के धंडे से बचने के लिए ये कारिया ना करे और शनीवार को शनी मंदिर में जाकर शनी पर तेल चड़ा कर भूक्यार गरिब लोगों को दान करे इससे शनी की गृपा बनी तो होता है अगर आप भी शनी देव को मानते हैं तो कमेंड में जय शनी देव अवेश लिखे ये जान करें आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें कमेंड करें शेर करें धन्यवाद